देश के हर इंसान के दिल में एक ख्वाब होता है उस ख्वाब के साथ उसके मन में कुछ विचार भी होता है आइडियाज भी होते हैं और पूरा परिवार परिशान हो जातंे हैं कि एक कुछ करतारे पसे किसी में लगा inne करता है। सोने मिल रहे हैं क्या हो गया इसको पागल तो नहीं हो गया लेकिन वही एक दिन कुछ कमाल करके दिखा देता है जब पूरे परिवार को लगता है नहीं साब इसमें तो पहले से ही अथा था क्योंकि ज्यादा आतार ये फ़र्ट जन्रेशन एंट्रेप्रिनर है और जब कुछ सोचा होगा नहीं भीटे अपना काम नहीं तो कहीं नोकरी कर ले है कि शुरू में जब दोस्तों ने अंपड़ा होगा अब कुराया हुगा को पहास किया होगा कि जाते आते आपको उसी उत्राम से शुनाते होदंगे एख करने वाला है यह करने वाला है फिज एक पल आया होगा सारी दोर विरोध हुआ होगा सब दूर परिवार के लोगों ने विरोध क्यों नहीं है नहीं करना है जाओ अम आओ नोकरी कर लो उस विरोध के बावजूद भी जो ठीके होंगे आज सब लोग कहते होंगे कि हार इसने तो कमाल करती कि कुछ ऐसा मुझे भी करना है हर किसी के स्टार्ट अप की जिंद्गी की यही कहानी है विशाल और सफल कारोबार का निरिमान करने के लिए और सफलताओं से बचा नहीं जा सकता है जो पानी से भागता है वो कभी तैरना नहीं सिख सकता है एक बार तो डूमना ही पड़त है तब जाकर के तायर नहीं हो है हर चीज की कभी स्थरुआत होती है तो जो करता है उसी को दिखता है क्या होने वाला है और वो वही दिखता है कि पाडल है पैसे कमाने की इरादे से अधा है वो कभी स्टार्टब परी complaintति जो कुछ कुछ करने की इरादा-से अता है पैसे असके लिए बाई प्रोडरक्ट होते हैं एक भीतर से उर्जा होती है, भीतर में सपने होते हैं, उसके साथ खब जाने का इरादा होता है, तब जाकर के परिस्थितिया फलग दियुक्त जो एप बनाता है, या जो स्टार्डप की दुनिया में एंटर होता है, या कोई नई चीजों को इनोवेट करता है, उसके मूल में उसके अंदर एक संवेदना होती है, बहुत कम लोग इस बात को अनुभव कर पाएंगे, और जब वो कोई बुरे हाल देखता है, कोई समच्य समस्या देखता है, वो उसे सोने नहीं देती है, समस्या उसकी नहीं है, किसी और की है, लेकिन उसे सोने नहीं देती है, उसका मून करता है, मैं कोई रास्ता खोजू, मैं कुछ करू इसके लिए, किसी के लिए जो दर्द होता है, जो हमें हमारे भीतर एक ऐसी अवस्था प रहना चाहेंगे। और जब किसी स्टार्टॉप के पास समस्या के समाधान का इरादा होगा, तो उसकी संतोष का लेवल भी कर कुछ और होगा। स्टार्ट अप कहने के बाद उस लोगों की सोच होती है तो कड़ा हाइफाई होगा लैप्टॉप के बाहर दुनिया कुछ नहीं होगी मोबाइल से जुड़े होंगे कि हर किसी के पास बिलियन डॉलर का काम हो रहा है